प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. भजन छप्पन तीन। जिस समय मुझे डर लगेगा, मैं तुझ पर भरोसा रखूँगा। डर एक स्वाभाविक स्वभाव है। हम सब डरते हैं किसी न किसी चीज से। कुछ लोग अकेलेपन से डरते हैं, कुछ लोग तिरस्कार से डरते हैं, कुछ लोग पानी से तो कुछ आग से डरते हैं। हर जीव डरता है और डर जरूरी भी है। भजन लिखने वाला कहता है, जिस समय मैं डरूंगा, मतलब है कि डर का होना तय है, कब होगा ये देखना है। जब भी होगा मैं परमेश्वर पर भरोसा रखूंगा। डर का मुख्य कारण कमजोरी है। जब हम शरीर में कमजोर हो जाते हैं तो हम डरने लगते हैं। हम बीमार होकर शरीर में कमजोर होते हैं तो लगता है कि हम मर जाएंगे, तब हम डरने लगते हैं। कमजोर हिरण ताकतवर शेर से डरता है। मनुष्य के जीवन में डर का एक और कारण है, मानसिक कमजोरी। इससे मेरा अर्थ है अपराध बोध। जब कोई कुछ गलत काम करता है तो उसे डर लगता है। अगर अपराध बोध या गिल्टी कॉन्शियस ना हो तो डर भी नहीं रहेगा। परमेश्वर ने हमें ऐसा ही बनाया है, अपराध बोध के साथ। बिना इस बोध के, विवेक के मनुष्य कुछ भी कर सकता है। उसके कर्मों की नीचता का कोई अंत नहीं होगा। लेकिन अंतरात्मा की आवाज के कारण इंसान एक हद के बाद रुक जाता है। यह हमारा विषय नहीं है, उसमें हम नहीं जाएंगे। वापस आते हैं। जब हम डरते हैं तो बचाव का रास्ता ढूंढते हैं, कोई शरण स्थान खोजते हैं, ऐसे किसी के लिए तरसते हैं जिस पर हम भरोसा कर सकें, उस भय से निकल सकें। डर का एक और रूप है जिसे हम भय कहते हैं, या यूं कह ले कि डर के कई अर्थों में भय भी आता है। बाइबल में भय का प्रयोग परमेश्वर का भय के लिए किया गया है। इसे विरोधाभास ही कह सकते हैं कि डर से बचने का मार्ग भी डर ही है। दो आयतें पढ़ूंगा, ध्यान से सुनें। नीतिवचन चौदह छब्बीस। यहोवा के भय मानने से दृढ़ भरोसा होता है और उसके पुत्रों को शरण स्थान मिलता है। दूसरा है भजन एक सौ बारह एक।
याह की स्तुति करो, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो यहोवा का भय मानता है और उसकी आज्ञाओं से अति प्रसन्न रहता है। ये वो भय है जिसके कारण मूसा अपने पाँव की जूतियाँ निकाल कर फेंकता है जब उसे पता चलता है कि वह पवित्र भूमि पर खड़ा है। निर्गमन की किताब अध्याय तीन आयत पाँच। ये वो भय है जिसके कारण पतरस यीशु से कहता है, हे प्रभु, मुझसे दूर चला जा, मैं पापी मनुष्य हूँ। लूका की इंजील अध्याय पाँच आयत आठ। जब हम डर में होते हैं तो कमजोर हो जाते हैं, लेकिन जब हम परमेश्वर के भय में होते हैं तो दृढ़ हो जाते हैं, सशक्त हो जाते हैं। क्योंकि वचन हमें सिखाता है, यहोवा के भय मानने से दृढ़ भरोसा होता है। जब हम डर में होते हैं तो बचकर निकल जाने की सोचते हैं, लेकिन जब हम परमेश्वर के भय में होते हैं तो उसकी शरण में होते हैं और कोई भी शरण स्थान से निकलकर भागना नहीं चाहेगा, क्योंकि वचन हमें सिखाता है, यहोवा के भय मानने से दृढ़ भरोसा होता है और उसके पुत्रों को शरण मिलती है। जब हम डर में होते हैं तो लगता है क्या बदनसीबी है, लेकिन जब हम परमेश्वर के भय में होते हैं तो धन्य हो जाते हैं, क्योंकि वचन हमें सिखाता है, याह की स्तुति करो, क्या ही धन्य है वह पुरुष जो यहोवा का भय मानता है। परमेश्वर आपको शक्ति और सामर्थ्य प्रदान करे और आप और मैं डर से निकलकर परमेश्वर के भय में शरण पा सकें। आमीन।